मेरे। नमस्कार, मैं हूं Amish Devgan. क्या सियासी फायदे के लिए देश में आग लगाई जा रही है? यह सवाल मैं इसलिए खड़ा कर रहा हूं क्योंकि इस वक्त देश में एक अफवाह तंत्र पूरी मजबूती के साथ काम कर रहा है, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ झूठ बोलकर देश को हिंसा की आग में झोंकना है। और इस अफवाह तंत्र में ऐसे लोग शामिल हैं जिन्हें ना इस देश के हिंदुओं की चिंता है, ना ही मुसलमानों की, ना ही सिखों की, ना ही ईसाइयों की। इनका मकसद सिर्फ और सिर्फ अपना सियासी उल्लू सीधा करना है। आज जो कुछ हुआ उससे देश में हर सच्चा हिंदुस्तानी, आप और मैं बहुत दुखी हैं, क्योंकि झूठ के दम पर सच को दबाने की एक पुरजोर कोशिश हो रही है। आज लखनऊ में कवर करते समय हमारी ओबी वैन तक जला दी गई। धू धू करके वो ओबी वैन हमारे रिपोर्टर के सामने चली, लेकिन वो अपनी जान बचाकर भाग गया वहां से। क्या करता, पत्थरबाज चरम पर थे। इसलिए मैं हर देशवासी से आज अपील करता हूं कि हम सबको मिलकर उस झूठ तंत्र को हराना होगा, क्योंकि कुछ विदेशी ताकतें भी भारत को अस्थिर करने में जुटी हैं। सूत्रों के हवाले से खबर है कि आईएसआई इस पूरे घटनाक्रम के पीछे खड़ा है। तो आज झूठ और अफवाह का पर्दाफाश करने के लिए Aar Paar में होगा सबसे बड़ा संवाद, सबसे बड़ी बहस नहीं, सबसे बड़ा संवाद। और आज हम तथ्यों के दम पर हर झूठ को ध्वस्त कर देंगे, क्योंकि विरोध के नाम पर पुलिस वालों को पीटा नहीं जाता, मीडिया को निशाना नहीं बनाया जाता, गाड़ियां नहीं जलाई जाती, पत्थर नहीं बरसाए जाते। विरोध प्रदर्शन होते रहे इस देश के अंदर, लेकिन विरोध के नाम पर गुंडागर्दी, आतंक नहीं हो सकता विरोध का दूसरा नाम। और आज हम सब इसके खिलाफ खड़े होते हैं, Aar Paar आज इसी पर। विरोध कर कर सारा काम ठीक हो सकता है, क्योंकि धारा 370, 35A, triple तलाक और CAB के तमाम कामों को 70 साल से अटका रखा था।
देखिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही संवेदनशील मुद्दा है जिसको दो व्यक्ति, सत्ता तो बीजेपी की है, लेकिन दो व्यक्तियों की सनक से आप पूरे देश को आग की चपेट में लेकर जा रहे हैं।
ये बड़ा शब्द का इस्तेमाल कर रही हैं आप। सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, लेकिन उस विश्वास में क्या मुसलमान नहीं आते? क्योंकि नागरिकता बिल से मुसलमान बाहर है।
मैं अमीश जी, जो मैंने आपको सुबह बताया, अभी बताया सुबह की घटना, कोई भी हिंदुस्तानी, हिंदू मुसलमान छोड़िए, कोई भी हिंदुस्तानी जो भय और भ्रम का भूत खड़ा कर रहे हैं लोग, उनसे नफरत करेगा।
जी जी,
किसी भी भारतीय नागरिक की नागरिकता पर कोई सवाल नहीं है, खतरा नहीं है।
क्या आप मुसलमानों के विरोध में हैं? ओवैसी कह रहे हैं, अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं और साथ साथ कांग्रेस के लोग कह रहे हैं।
हमने घर घर आयुष्मान योजना दिया, हमने हिंदू मुस्लिम बांटा। हमने घर घर टॉयलेट दिया, हमने हिंदू मुस्लिम बांटा। कोई भी मेरे पास आके बता दे कि भारत के मुसलमान भाइयों का इसका लेना देना क्या है।
विरोध का भी एक तरीका सलीका होता है। क्या आपको लगता है मर्यादा को लांघा गया है?
तो ये मानना कि मेरे पास बहुमत है चुनाव का इसलिए मैं जो करता हूं सही है, ये भ्रम, बहुत बड़ा भ्रम, पुराना भ्रम है। मुझे दो राय नहीं है, मुझे बिल्कुल संदेह नहीं है कि ये निकट भविष्य में उच्चतम न्यायालय असंवैधानिक करेगा।
सिटीजन अमेंडमेंट बिल अब एक एक्ट है, क्या आपको लगता नहीं है कि उसमें मुसलमान शब्द ना होना ने तूफान खड़ा कर दिया है?
मैं समझता हूं
विपक्ष बहुत कुछ कह रहा है, मैं सब बातों को बोलूंगा तो बहुत समय निकल जाएगा।
बेबुनियाद बात करती है विपक्ष। मैं समझता हूं कि अलग अलग समय पे किसी को अगर नागरिकता देना है एक विशेष वर्ग को, जिसका रीजनेबल क्लासिफिकेशन किया जाए, तो उसके हिसाब से ये citizenship amendment act में जो हमारे सटे हुए देश हैं, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, इनके जो माइनॉरिटीज के साथ प्रोसिक्यूशन हुआ है, जो उनके साथ अन्याय हुआ है, उसको ठीक करने की कोशिश है।
जी जी जी, जी, के बाद अब सिटीजन अमेंडमेंट बिल पे भी इमरान खान बोल रहे हैं, कांग्रेस बोल रही है।
हर इलेक्शन से पहले उनको एक विवादित बिल जरूर लाना है। 370 महाराष्ट्र के इलेक्शन से पहले और हरियाणा की इलेक्शन से पहले लाया। ये बिल लाने के लिए उन्होंने दो इलेक्शनों के लिए लाया है, झारखंड और दिल्ली के लिए। तो ये जो हैं ये भी जाएंगी।
आज कुछ कहने की जरूरत नहीं है, जरूरत है सिर्फ उस अफवाह तंत्र को नष्ट करने की जिसने पूरे देश को बंधक बनाने की कोशिश की है, क्योंकि देश में मौजूद किसी मुसलमान की नागरिकता खत्म नहीं होगी। सिर्फ सियासी मकसद साधने के लिए कुछ लोग नफरत फैला रहे हैं। CAA का भारत के मौजूदा नागरिकों से कोई लेना देना नहीं है। हिंसा की आड़ में विदेशी ताकतें भारत को अस्थिर कर सकती हैं। आज सिर्फ और सिर्फ अफवाह तंत्र को ध्वस्त करने के लिए होगी देश की सबसे बड़ी बहस। आंदोलन बहाना, अराजकता है फैलाना।
में अफवाह ध्वस्त करेगी। देश में मौजूद किसी भी मुसलमान की नागरिकता नहीं जाएगी। 5 करोड़ विदेशियों को नागरिकता देने का दावा सिर्फ और सिर्फ झूठ है। 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत आ चुके लोगों को ही नागरिकता मिलेगी। CAA का देश के मौजूदा नागरिकों से कोई लेना देना नहीं है। यह एक ऐसा बिल है जिसका आप पर, मुझ पर कोई असर नहीं पड़ने वाला।
लेकिन झूठ का प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है। हिंसा करके ज्यादातर लोगों को इस कानून के बारे में पता नहीं है, जो हिंसा कर रहे हैं उनको ज्यादातर को पता नहीं है। हमारे रिपोर्टर ने एक फैक्ट चेक भी करा, पूछा, उन्होंने बोला कि देखिए हमारी नागरिकता जाने वाली है, एनआरसी आ चुका है, एनआरसी आया नहीं, नागरिकता गई नहीं, लेकिन झूठ का आडंबर इतना बड़ा है कि कुछ भी कहा जा रहा है। मेरे साथ बात करने के लिए आज इस बहस में कई दिग्गज जुड़ रहे हैं। मेरे साथ डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी हैं, भारतीय जनता पार्टी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, सांसद और कद्दावर प्रवक्ता। मेरे साथ इस चर्चा में अवनीजेश अवस्थी साहब हैं, जो कि जाने माने राजनीतिक विश्लेषक हैं और आरएसएस के बड़े जानकार हैं। तौसीफ खान है, राजनीतिक विश्लेषक है, टीएमसी का पक्ष रखेंगे। तस्लीम रहमानी मेरे साथ इस डिबेट में जुड़ रहे हैं, अध्यक्ष एमपीसीआई के, और वसीम रिजवी हैं शिया वक्फ बोर्ड के। रहमानी साहब, फोन कॉल आपका खत्म हो गया हो तो सवाल पूछ सकता हूं आपसे?
मैं बिल्कुल हाजिर हूं।
जी जी रहमानी साहब हाजिर बिल्कुल हैं आप। रहमानी साहब, मैं आपसे ये समझने की कोशिश कर रहा हूं कि पत्थर लेकर विरोधी तो नहीं आते मैदान के अंदर, विरोध करने के लिए पत्थर लेके तो नहीं आया जाता।
जी।
ये कौन लोग हैं?
नहीं अमीश, आपको खूब अच्छे से अंदाजा है, आज पूरे देश में पूरी जनता बाहर खड़ी थी, पूरी जनता बाहर खड़ी थी, करोड़ों लोग आज देश में बाहर निकले हैं। आज़ादी के बाद पहली बार इतना बड़ा एक जन आक्रोश लोगों में देखने को मिला है। और अगर आपको लगता है, मैं एक साफ आप इंडिकेशन आपके पास होना चाहिए कि हिंसा जहां कहीं भी हुई वो बीजेपी रूल स्टेट थी, किसी भी नॉन बीजेपी रूल स्टेट में कोई हिंसा कहीं नहीं हुई है, कहीं नहीं हुई, आप नोट कर लीजिए
वो एक और पॉइंट है। हाँ, तो बीजेपी अपनी स्टेट में हिंसा खुद करा रही है, ये तो मैं मान नहीं सकता, आप भी नहीं मानेंगे, पॉलिटिकल आदमी आप।
जी। इसलिए आप न माने, आपके मानने न मानने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन ये तय है कि जिन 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 स्टेट्स में बीजेपी की सरकार है वहां इस बंद को बदनाम करने के लिए बीजेपी का कैडर सड़कों पर आया है, उसने हिंसा की है, वरना कोई सवाल नहीं है कि आपकी ओबी या एक और चैनल की ओबी जिसे लोग को जलाया गया।
रहमानी साहब सच सुनिए अब, रहमानी साहब फिर झूठ, फिर झूठ, अब आप सच सुनिए।
नहीं, सच सच में आपके मुंह से नहीं, सच मुझे आपके मुंह से नहीं सुनना है, मुझे मालूम है, मुझे मालूम है आपके खिलाफ लोगों, आपके खिलाफ भी लोगों में, आपके खिलाफ भी
हमारी गाड़ी को जलाया गया है, हमारी ओबी वैन को जलाया गया है, हमारी ओबी वैन को प्रदर्शनकारियों ने जलाया है, पत्थर मारे पहले, फिर आग लगाई। हमारी गाड़ी को प्रदर्शनकारियों ने जलाया है, पुलिस की निजी वाहनों को, पुलिस के कांस्टेबल्स के निजी बाइकों को, स्कूटरों को जलाया गया है।
मुझे मालूम है, मुझे मालूम है आपकी भी और लोगों की भी जली है, और लोगों की भी। मुझे बताइए लखनऊ के बाहर हिंसा की कहां से खबर है?
और किन लोगों की?
लखनऊ के बाहर हिंसा की कहां खबर है?
वाराणसी से खबर है
हमारे पूरे कैडर को, एसडीपीआई के कैडर को वेस्ट यूपी में अरेस्ट किया है, पूरे हमारा कैडर अरेस्टेड था।
तो नहीं तो अरेस्ट तो एहतियातन करेंगे। इन पत्थरबाजों को रोका जाता जामिया में ही, तो इनकी हिम्मत नहीं होती यहां तक आने की।
लखनऊ में कितने लोग जो है कैडर के एक्टिविस्ट है वो सबके सब अरेस्टेड है।
इन लोगों को जामिया में अगर आप लोग समर्थन ना देते तो सीलमपुर में ना ये आते, जाफराबाद में ये ना आते, और आज लखनऊ में नंगा नाच ना करते ये लोग।
अरे आप डेमोक्रेसी को नहीं, आप क्या चाहते हैं? आप क्यों चाहते हैं कि इस डेमोक्रेसी में सबकी आवाजें बंद रहे, खाली अमित शाह की आवाज सुनी जाए?
मजाक बना रखा है आप लोगों ने, आप लोगों ने मजाक बना रखा है इस देश को। कौन कौन सा प्रदर्शनकारी पत्थर लेकर आता है?
आप चाहते हैं खाली नरेंद्र मोदी समझा नहीं पाए आप। बार बार जो है अमित शाह वहां पर जो कह रहे हैं कि साहब हम लोग जो है वो मुसलमानों के खिलाफ नहीं, अरे हिंदू मुसलमान का इशू नहीं है, देश का इशू है, देश के लोग इससे नाराज हो रहे हैं।
कौन सा प्रदर्शनकारी गीले रुमाल लेकर आता है? कौन सा प्रदर्शनकारी आग लगाता है? प्रदर्शन हमने भी देखे, प्रदर्शन हमने भी किए। कौन सा प्रदर्शनकारी ऐसा करता है बताइए?
आप इस बात को समझ रहे और न समझा पा रहे, और इसलिए नहीं समझा पा रहे कि आप झूठ बोल रहे।
आपने कितनी आग लगाई? प्रदर्शन किए होंगे आपने, कितनी आगे लगाई? रहमानी साहब, प्रदर्शन किए आपने, कितनी बार आग लगाई है? कितनी बार आग लगाई है बताइए? कितनी गाड़ियों में आग लगाई है? कितने प्रदर्शन कर चुके हैं? अपनी रिपोर्ट कर दीजिए अभी, मैं आपको बताता हूं अब सच क्या है।
नहीं, प्रदर्शन हमने भी किया, प्रदर्शन आप भी करते रहे, कोई नई बात नहीं हो रही।
कितने करे, कितने करे, कितने करे, कितने करे, नहीं कितने करे जनाब सर, कितने प्रदर्शन करे?
लेकिन इस बार जिस तरीके से पूरी जनता बाहर निकली है, हम जैसे लोगों को, मैं कोई क्रिमिनल हूं, जिस तरीके से पुलिस ने मुझे अरेस्ट करने की कोशिश की है, यानी आप चारों तरफ से पूरा का पूरा लाल किला पुलिस फोर्ट में तब्दील कर रखा था।
मैं ठीक है, मैं पूछ रहा हूं कौन सी जनता, कौन सी जनता, कौन सी जनता पत्थर चलाती है पुलिस पर? कौन सी जनता पुलिस वालों को मारने के लिए दौड़ती है?
आज चारों तरफ से रास्ते बंद कर रखे हैं, ऐसा लग रहा है कि सारा देश टेररिस्ट बन गया है, खाली अमित शाह और नरेंद्र मोदी रह गए इस देश में अकेले देशभक्त।
और कौन सी जनता मीडिया को टारगेट करती है? सिर्फ पुलिस वाले और मीडिया टारगेट थे, उनकी गाड़ियां टारगेट थी। ये सच है।
पूरे देश को आप जो है गद्दार मानते, पूरे लाल किले के चारों तरफ और पूरी दिल्ली को आपने पुलिस के हवाले कर दिया।
नहीं, पूरा देश नहीं, ये मुट्ठी भर लोग हैं, ये गुंडे हैं, ये गुंडे हैं मुट्ठी भर, और इन गुंडों को ये देश जवाब देना जानता है।
नहीं, इससे ज्यादा बड़ी बदकिस्मती की कोई बात नहीं हो सकती एक डेमोक्रेसी में कि लोगों की आवाज दमन किया जाए, लोगों की आवाज दबाई जाए।
देश को मत बदनाम करिए, देश के लोगों को बदनाम मत करिए, देश के हिंदू मुसलमान को बदनाम ना करिए। वह एक सेकेंड, एक सेकेंड, वसीम रिजवी आप लखनऊ में हैं, एक सेकेंड रुकिए।
ये मुट्ठी भर गुंडे बीजेपी के हैं, ये बीजेपी के हैं मुट्ठी भर गुंडे जिन्होंने ये सारी हरकत की, वरना कोई नहीं कर रहा।
तस्लीम रहमानी आप तो यहां बैठ के आपने ऑन the spot फैसला दे दिया।
यहां भी मालूम हो गया था कि दिल्ली में के गुंडे कौन थे। आपने स्टूडेंट्स को आतंकवादी का
बड़ी खबर, राहुल गांधी के ट्वीट पर शिवराज सिंह चौहान ने चुटकी ली है। राहुल ने बोला कि देश की हालत बड़ी गंभीर है और बोला सोल यानी इस देश की आत्मा खतरे में है। राहुल गांधी से पूछा गया आप तो सियोल में, आप तो विदेश में हैं, आपको इस देश की आत्मा से क्या चिंता? शिवराज सिंह चौहान ने यह बोला। इस समय की बड़ी खबर, मैं सीधा रुख करता हूं तस्लीम रहमानी का। तस्लीम रहमानी, कौन सा विरोध प्रदर्शन पत्थर के साथ होता है? आखिरी बारी पूछ रहा हूं मैं आपसे। आग के साथ होता है, मिट्टी के तेल के साथ होता है, पेट्रोल बम के साथ होता है, कौन सा विरोध प्रदर्शन? कितने विरोध प्रदर्शन में आप पेट्रोल बम साथ लेके गए थे जेब में डालकर? बताइएगा इस देश को आज।
नहीं, मैं कोई नहीं होता, कोई नहीं होता। लेकिन एक पीसफुल प्रोटेस्ट में अगर बीजेपी के लोग जो उसको खराब करना चाहते हैं वो घुस जाएंगे तो फिर वो पत्थर जरूर मारेंगे।
फिर हुआ ना ये पीसफुल। जी एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड।
कोई भी डेमोक्रेटिक प्रोसेशन पत्थर के साथ नहीं होता और किसी प्रोटेस्टर ने पत्थर नहीं चलाया है, पत्थर उन्होंने चलाया है जो इस डेमोन्स्ट्रेशन को बदनाम करना चाहते थे, जो भारत की आत्मा को गाली देना चाहते उन्होंने पत्थर चलाए।
वसीम रिजवी को आने दीजिए, मेरे साथ लखनऊ से जुड़ रहे हैं, फिर सुधांशु मैं आपके पास आऊंगा। वसीम रिजवी, ये पीसफुल प्रोटेस्ट था, ये पीसफुल प्रोटेस्ट था लखनऊ के लोगों द्वारा, लेकिन इसको पुलिस ने गलत करा, इसमें बीजेपी के लोग शामिल थे।
और मैं साफ कहता हूं बीजेपी के लोग थे वो।
देखिए साहब, अवनीत जी, अगर के ये मान लिया जाए कि 2 2 4 नहीं 2 2 5 होता है, आप कहते रहिए 2 2 4 होता है, हम नहीं मानेंगे कि 2 2 4 होता है, हम कहेंगे 2 2 5 होता है। वही आज तस्लीम रहमानी जी कह रहे हैं। पीसफुल प्रदर्शन ये हुआ है। देखिए, हिंदुस्तान में बहुत दिनों से ISIS के जरिए इस तरह के लोगों को ट्रेन किया जा रहा था, अब वो नज़ारे धीरे धीरे दिखने को मिल रहे हैं।
सब जान रहे हैं कि जो CAA है उससे कुछ लोग एडजस्ट होंगे हिंदुस्तान में, वो बहुत बड़ी संख्या नहीं है। उसमें पासी की जहां तक एक मुझे संख्या याद है वो सिर्फ 2 है।
अच्छा, वो खाली लखनऊ में थे, खाली लखनऊ में थे।
तो जो आप पहले भी एक रिपोर्ट दे चुके हैं ना, हर तरफ, अरे हर
अरे बॉम्बे के सारे ग्राउंड सूने पड़ गए,
मैं आपको मौका दूंगा,
तरफ देखिए, हर तरफ
इतनी बड़ी तादाद में लोग निकले। बंगाल में कितनी बड़ी तादाद में लोग
please play shots on
देखिए, हर तरफ
निकले हैं, आप
one windows.
आप जैसी
तमिलनाडु में कितनी बड़ी तादाद में लोग निकले,
Viewers को दिखाइए क्या हुआ
मानसिकता रखने वाले, आप
केरल में कितनी बड़ी
आज सड़कों पर,
जैसी मानसिकता रखने वाले,
तादाद में लोग निकले, राजस्थान में कितनी बड़ी
जिनको ये
सिर्फ
तादाद में
शांतिपूर्ण प्रदर्शन कह रहे थे,
देखिए पत्थर
लोग निकले।
साइलेंट प्रदर्शन।
आपको खाली लखनऊ दिखाई दे रहा है।
उठाने के लिए सिर्फ जहनों को बदलना पड़ता है, पत्थर हाथ में देने की जरूरत नहीं है जनाब।
वसीम रिजवी साहब, जरा जरा लखनऊ से बाहर भी निकल के देखिए, आज पूरी जनता जो है बाहर निकली खड़ी थी, वो सबके सब ISI के एजेंट है।
तस्लीम रहमानी साहब, पत्थर हाथ में देने की जरूरत नहीं पड़ती, आप सिर्फ मानसिकता बदल दीजिए, पत्थर अपने आप आदमी उठा लेता है।
आप गाली दे रहे देश के लोकतंत्र को और जनतंत्र।
आपने वही काम किया है, आपने वही काम किया है कि मुसलमानों की मानसिकता बदलने का काम किया है, इसलिए मुसलमान आज पत्थर हाथ में लिए खड़ा है। अगर आपने उनको समझाया होता, पढ़ा लिखा बनाने की कोशिश की होती, तो आज देश के हालात ऐसे नहीं होते।
नहीं नहीं, आप कोई पत्थर सब, अरे तीन किसको दी जा रही है?
इसके लिए कुल मिलाकर जिम्मेदार आप हैं, आप हैं, आप जैसे लोग हैं। ISIS की अगर विचारधारा को अडॉप्ट करते रहिएगा, ISIS को अडॉप्ट, अरे तो ये पत्थर जेब में रखकर लाने वाले का मकसद होता है कि हमें पत्थर चलाना है।
हथियार चलाने की ट्रेनिंग कौन दे रहा है और किसको दे रहा है, सब जानते हैं। RSS है जो हथियार चलाने की ट्रेनिंग देता है, पत्थर चलाने की ट्रेनिंग देता है, लाठी चलाने की ट्रेनिंग RSS देता है। कोई नहीं देता इस देश में, कोई दूसरी संस्था नहीं है जो हथियार चलाने की, लाठी चलाने की और पत्थर चलाने की ट्रेनिंग देता हो।
बम लेके आने का मकसद ये होता है कि हमें पेट्रोल बम चलाना है। और अगर पुलिस के ऊपर गोलियां भी चलाई गई है लखनऊ में, तो क्या वो असलहे लेके नहीं आए थे?
ये सिर्फ RSS करता है इस देश में, और ये रिपोर्ट मौजूद है। मैं अपने जबान से नहीं कह रहा, दुनिया भर की रिपोर्ट मौजूद है। और खुद RSS के चीफ कहते हैं कि वो
वहीं पर असलहे पड़े मिले हैं।
एक
आर्मी खड़ी
देखिए ये गलत है।
एक करके बोलिए ना, यहां पे
कर सकते हैं 3 दिन में।
आप
क्या बात करते हैं आप पूरे देश की जनता को
भी क्या आप यहां पर भी पत्थरबाजी होगी डिबेट के अंदर भी क्या?
हिंदुस्तान के
ISI का एजेंट
एक सेकंड
मुसलमानों
बता रहे?
रुकिए,
आपको शर्म नहीं
को गुमराह कर रहे हैं,
रुकना पड़ेगा।
आती कि आप इतने बड़े 137
आप हिंदुस्तान के
जी
करोड़ के
मुसलमानों को गुमराह कर रहे हैं।
जी, नहीं
जहां तक के
जनतंत्र को आप ISI का
मैं बताता हूं,
CAA का
एजेंट बता रहे हैं?
हर प्रदर्शन का पैटर्न एक है।
सवाल है, उससे हिंदुस्तान के मुसलमानों को कोई भी खतरा नहीं है।
एक सेकंड, ऑडियो डाउन कर दीजिए, ऑडियो डाउन कर दीजिए, PCR ऑडियो डाउन करिए। जिसका मैं बोलूंगा ऑडियो खोलिएगा, जिसका मैं नाम बोलूं उसका ऑडियो खोलिए। संभल में वही पैटर्न, लखनऊ में वही पैटर्न, सीलमपुर में वही पैटर्न, जाफराबाद में वही पैटर्न। जामिया का तो पैटर्न था जो शुरू हुआ था, जामिया का जो पैटर्न शुरू हुआ संभल तक वो पैटर्न फॉलो हुआ। आज गुजरात के बनासकांठा के अंदर एक पुलिस के वाहन को शांतिपूर्ण प्रदर्शन में उड़ा दिया गया। शांतिपूर्ण प्रदर्शन है ये सब, शांतिपूर्ण हो रहा है। सुधांशु त्रिवेदी, ये शांतिपूर्ण प्रदर्शन अशांति में कैसे बदल रहा है? आपकी कमी है, आपकी सरकार की कमी है, आपकी पुलिस की कमी है।
अमीश जी, अभी रहमानी साहब ने कहा कि पहली बार ऐसा हुआ है आजादी के बाद लोग सड़कों के ऊपर हैं। मैं पूछना चाहता हूं रहमानी साहब, बहुत जल्दी भूल गए आप। 2012 यही लखनऊ शहर था, यही गौतम बुद्धा पार्क थी, ऐसे ही गाड़ियों में आग लगाई गई थी। और सिर्फ लखनऊ नहीं, इलाहाबाद, बनारस, कानपुर, पटना, हैदराबाद और मुंबई का आजाद मैदान जहां अमर जवान ज्योति तोड़ी गई थी।
ठीक ऐसी भीड़ थी और दर्जनों ओबी वैन्स में आग लगाई गई थी। क्या मुद्दा था? तब मुद्दा यह था कि कुछ फेसबुक पर पोस्ट आ गया है, तस्वीरों में दिखाया जा रहा है कि वो बर्मा के रोहिंग्या मुसलमानों के शव हैं। बाद में पता चला वो थाईलैंड के तूफान में मारे गए लोगों के शव थे।
नहीं, आपका एनालिसिस बिल्कुल नहीं गलत, बिल्कुल सही नहीं है ना।
अगर वो बर्मा के भी थे तो भाई ये बताइए, अरे सुनिए, तो क्यों 2012 में यह हुआ था? अमर जवान ज्योति नहीं तोड़ी गई थी? बोलिए, क्या मीडिया की वैन्स में आग नहीं लगाई गई थी लखनऊ से लेकर बॉम्बे तक और वहां से लेकर हैदराबाद तक? यह वही जहनियत है, इसकी एक ही सोच है कि कोई सूरत बदलना मेरा मकसद नहीं है, मेरा मकसद है हर कदम पे हंगामा होना चाहिए।
नहीं नहीं, ये 2012 से आप इसे इक्वेट नहीं कर सकते। अगर आपके अंदर जुर्रत है और आप सच बोल सकते हैं तो आप इसे 1976 से तो कंपेयर कर सकते हैं, जेपी आंदोलन से कंपेयर करना हो तो कर
और रहमानी साहब, यह आपको पीसफुल प्रोटेस्ट नजर आता है तो मुझे आपको कोई दोष नहीं देना है। रहमानी साहब सुनिए, ये
ये जेपी आंदोलन से कंपेयर मत करिए इस आंदोलन को।
सकते हैं आप, लेकिन 2012 से नहीं कर सकते।
नहीं नहीं, ये नहीं होगा,
अरे जेपी आंदोलन नहीं, अगर आप
2012 में
नहीं, इस
उतना पीछे
इस तरीके से 28 स्टेट
डिबेट के अंदर ऐसा
जाना चाहते हैं,
में लोग खड़े नहीं हुए थे।
नहीं होगा। This is not like JP आंदोलन, this is not like Anna Hazare आंदोलन।
आज देश के हर एक स्टेट में करोड़ों भारतीय बाहर निकले हैं।
इस देश में अन्ना हजारे का आंदोलन भी हुआ, अरविंद केजरीवाल भी सड़कों पर थे, ऐसा
कोई एक मजहब का आदमी, किसी एक तबके का आदमी नहीं है, पूरा भारत
जेपी आंदोलन में कब पथराव हुआ?
नंगा नाच नहीं हुआ।
सड़कों पे आया है। आपको मानना
इसे
क्या बात कर रहे हैं आप?
चाहिए, आपको मान लेना चाहिए कि आपने गलती की है और
जयप्रकाश, इसे लोकनायक
वाह भाई वाह।
वो भारत उस गलती को सुधारना चाहता है।
जयप्रकाश आंदोलन से कंपेयर ना करिए। यह जघन्य अपराध है, यह जघन्य अपराध है, यह कहना यह अपराध है आपका।
आपको जनतंत्र के सामने सर झुकाना चाहिए, जनतंत्र की इज्जत करनी चाहिए।
अपराध बोध होना चाहिए आपको इस शब्द पर। आप जेपी से कंपेयर करेंगे इस आंदोलन को? ये गुंडे हैं जी, ये जेपी के आंदोलन से कवर करेंगे, कंपेयर करेंगे आप इन लोगों को जो पत्थर बरसा रहे हैं, जो पुलिस की गाड़ियों को जला रहे हैं, जो मीडिया को निशाना बना रहे हैं।
नहीं नहीं सुनिए, नहीं मैं एक मिनट, अभी अपनी बात पूरी नहीं कर पाया।
अरे एएनआई के पत्रकार को जामिया के बाहर पत्थर से मारा गया।
नहीं, ये शर्म आनी चाहिए सुधांशु त्रिवेदी जी को शर्म आनी चाहिए। आज पूरा देश क्यों खड़ा हो गया, क्यों खड़ा हो गया,
सर मुझे नहीं पता शर्म किसे आनी चाहिए,
अरे
क्यों आप
लेकिन
मैंने आपको पूरा
पार्लियामेंट में खड़े होकर जो
ये सब कुछ शांतिपूर्ण
एक्सपोज कर दिया,
कह रहे हैं भारत उसमें
नहीं है
2012 में यही सीन थे।
एतबार नहीं करना चाहता,
और ये तो वो समय है
और कम से कम भड़काने का काम मत
भारत एतबार नहीं कर रहा
जिसमें मीडिया के फुटेज
करिए।
आपकी बात पे। आपको झुकना
निकलवा लीजिए,
जेपी आंदोलन का नाम लेते हैं
चाहिए,
एक नहीं
आप लोग।
आपको भारत के लोगों की लोकतंत्र है, आपको भारत के लोगों की बात का एहतराम करना चाहिए।
6-7 टीवी चैनल्स की वैन चलाई गई थी। किस बात पे भाई? अमर जवान ज्योति तोड़ते हुए लोगों की फोटो नहीं याद है आपको?
और अगर आप नहीं करते तो आप फासिस्ट हैं, आप साबित कर रहे हैं कि आप
तस्लीम रहमानी साहब इतना
रहमानी साहब ये क्या, रहमानी
फासिस्ट हैं। आप जनतंत्र
झूठ बोल रहे हैं आप,
साहब ऑडियो डाउन करिए।
में और लोकतंत्र में यकीन।
सुधांशु एक सेकेंड, सुधांशु मैं आपकी बताता हूं, आप
ये क्या बोल रहे हैं आप? 2012 की वो फोटो लोगों के जहन में अभी भी है। तो क्या बीजेपी की सरकार थी?
एक सेकेंड सुधांशु मैं आपको बताता हूं, शोएब जमाई और जफर,
ना सेंटर में, ना स्टेट में, ना मुंबई में, ना हैदराबाद में, ना महाराष्ट्र में, मगर यही लोग थे और जहनियत यही थी।
आपको ये मौका मिल गया, आपने हिंदुस्तान में हिंदुस्तानियों को यह कहकर गुमराह कर दिया।
सुधांशु मैं आपके पास वापस आऊंगा। मैं शोएब जमाई के पास जाना चाहता हूं। शोएब जमाई, ये सब कुछ शांतिपूर्ण है? अपनी आत्मा को हाजिर नाजिर मानते हुए बात कहिएगा, ये सब कुछ शांतिपूर्ण है?
देखिए Amish Devgan जी, हंगामा खड़ा करना हमारा मकसद नहीं, कोशिश यही है कि सूरत बदलनी चाहिए।
ऐसे बदली जाएगी सूरत?
अमीश जी, मैं इस बात
6 महीने पहले चुनाव हुए थे इस देश में, सूरत बदल जाते तब
की कड़े शब्दों में अमीश जी मेरी बात सुन लीजिए, मैं आपके फेवर की ही बात कर रहा हूँ, मैं आपके फेवर की ही बात कर रहा हूँ।
नहीं, ऐसे बदली जाएगी सूरत? मेरे को फेवर नहीं चाहिए, मेरे देश का फेवर चाहिए।
मैं इस बात के कड़े शब्द,
पेट्रोल बम वाले लोग, पेट्रोल बम वाले ये जो प्रदर्शनकारी हैं, ये प्रदर्शनकारी नहीं है, इन्हें क्या बोलते हैं आप भी जानते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल,
पेट्रोल बम हाथ में लेकर और पत्थर हाथ में लेकर कौन घूमता है?
अमीश जी, मैं इस बात की कड़े शब्दों में निंदा करता हूं, जहां पे भी मीडिया की गाड़ी चलाई गई है या सरकारी संपत्तियों को नुकसान पहुंचा है या हिंसक आंदोलन हुए हैं, उस बात की मैं निंदा करता हूं और ऐसा लोकतंत्र में इसकी जगह नहीं है। ये कौन लोग हैं जो आम जनता की शांतिपूर्ण प्रदर्शन को भड़काने के लिए और पूरा मुद्दा डाइवर्ट करने के लिए कर रहे हैं, इसकी जांच होनी चाहिए। मीडिया की जो भी ओवी वैन तोड़ी गई है और News18 चैनल जो हमारा बहुत ही प्यारा चैनल है उसकी भी जलाई गई है, उसकी मैं बिल्कुल
तोड़ी नहीं, जलाई गई है। रिपोर्टर कैमरामैन अपनी जान बचा के भागे हैं वहां से, और तो और पुलिस वालों के निजी वाहन चलाए गए हैं।
बिल्कुल मैं उसकी कड़े शब्दों में निंदा करता हूं अमीश जी, लेकिन साथ ही
एक हाथ में ऐसे था, एक हाथ में पेट्रोल बम, एक हाथ में पत्थर।
साथ अमीश जी, मैं इस बात की भी कड़ी निंदा करता हूं कि सरकार आम आवाम, आम जनता की जो मांग है, जिस बुनियाद पर आज सड़कों पे निकले हैं, पूरे देश की आम जनता, हिंदू हो या मुसलमान, सिख हो या ईसाई, गरीब हो या अमीर, छात्र हो या आम आदमी, हर कोई सड़कों पे सरकार के खिलाफ जो है निकला है। उस मामले को एड्रेस करने के बजाय सरकार जो है लीपापोती का काम कर रही है, इल्जाम मढ़ रही है और हमें ही जो है दोष दे रही है। इससे जो है वो मामला हल नहीं होगा। अमीश जी, हमें सॉल्यूशन की तरफ भी जाना चाहिए।
जी,
हम ये कह रहे हैं कि ये जो सरकार के खिलाफ जो अविश्वास है, इतना ज्यादा गुस्सा क्यों भरा है? आप बताइए, जब 370 हुआ तो उस वक्त तो मुसलमान सड़कों पे नहीं आया था, नहीं आया था।
किसमें? तो मुसलमान
जब अयोध्या का मामला हुआ तो मुसलमान सड़कों पे तो नहीं आया था। आपने डिमोनेटाइजेशन लाया, नोटबंदी लाई, पूरे देश को लाइन पे लगा दिया। अब दोबारा ये एनआरसी और CAA की वजह से पूरा देश को लाइन में लगाने की जो आपकी साजिश है, इसकी वजह से ही तो जनता गुस्से में
बातों बातों में बहुत बड़ी बात बोल गए आज आप जमाई साहब, बातों बातों में बहुत बड़ा
बहुत कुछ बोल गए।
है।
ये कहते कहते दिल की आरजू लबों पे आ गई कि 370 का मुसलमानों से लेना देना है।
बोल गए आज आप।
बहुत छाती ठोक के बोलते थे कि राम मंदिर पे कोर्ट का निर्णय मानेंगे, और अब बोल रहे हैं कि सड़कों पर नहीं आया था।
यही तो मैं कह रहा हूं।
इसका मतलब आप कोर्ट का निर्णय दिल से नहीं मान रहे थे, सड़कों पे आना चाहिए था, यह आपका कहने का मतलब हुआ।
क्या बात करते हैं? कौन कौन मुसलमान आया था सड़कों पे?
और 370 का मुसलमानों से संबंध है, मान लिया।
आज हमारे वजूद
नोटबंदी का मुसलमानों से संबंध है। वाह भाई वाह, सब कुछ बोल गए, जबान ऐसी फिसल गई।
को चैलेंज कर रहे हैं।
अरे क्या वजूद से इसका? तो पाकिस्तान के मुसलमानों से मतलब है, भारत के मुसलमानों से क्या मतलब है जनाब?
सुनिए सुनिए, आज हमारे वजूद को चैलेंज कर रहे हैं
अरे सुनिए जमाई साहब, आपको पता है कि ये बिल्कुल मैं बता रहा हूं, आपका वजूद नहीं, ये सीधे सीधे भड़काने वाली टेंडेंसी है।
आप हमारे वजूद को चैलेंज कर रहे हैं, इसलिए आज जनता सड़कों पर है।
अरे सुनिए शोभेक जमाई, मैं एक सबूत रखता हूं आपको।
आप हमारे
इस देश में रेट ऑफ लिटरेसी कितनी है?
वजूद को चैलेंज कर रहे हैं। अरे मुझे फक्र है,
73%। अरे सुनिए, मैं एक फैक्ट सामने रख रहा हूं।
अरे सुनिए, मुझे फक्र है।
इस देश में लिटरेसी 73%, मुसलमानों में 55%। इस देश में केवल 5% लोग ग्रेजुएट हैं, मुसलमानों में 2.5% होंगे। और मेरा दावा है कि 97.5% मुसलमान पूरा सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल पढ़ नहीं सकते हिंदी और अंग्रेजी में जो लिखा है।
चुनौती के साथ कहता हूं। और उसके बाद कह रहे हैं साहब भड़क रहे हैं।
तो फिर क्या नहीं नहीं तो भारतीय जनता पार्टी के बेरोजगार भक्त पढ़ सकते हैं क्या सब कुछ?
राम मंदिर मस्जिद समझ में आता था, उसमें भावना की बात थी, पढ़ने की बात नहीं थी। यहां तो पढ़िए ना वेबसाइट पे जाके, 45% तो ओरिजिनली नहीं पढ़ सकते क्योंकि वो निरक्षर है, और उसके बाद उसको पढ़ने के लिए जितनी पढ़ाई चाहिए वो 80% में नहीं है, और सब भड़क रहे हैं।
सुनिए, फालतू बात मत कीजिए। सुनिए, हमने पढ़ लिया है, हमने पढ़ लिया है, बड़े बड़े वकीलों ने पढ़ लिया है, सुधांशु त्रिवेदी जी।
वाह भाई वाह,
और सुनिए,
नहीं, मैं
गजब का तर्क है भाई।
भारतीय जनता पार्टी के जो बेरोजगार भक्त जो है ना,
सीधा जफर सरेशवाला का रुख करता हूं, मैं आपको बताऊंगा सर, पूरा
मैंने तो
सोशल मीडिया पे
मौका दूंगा मैं आपको,
डाटा रखा है साक्षरता का,
जो ट्रोल करते रहते हैं हमको,
लेकिन आज
मैंने साक्षरता
है,
सवाल और जवाब हम दोनों दे रहे हैं।
का डाटा रखा है
अफवाह
वो भी कुछ
जनाब।
तंत्र को बेनकाब कर रहे हैं हम, अफवाह तंत्र को बेनकाब कर रहे हैं।
नहीं पढ़ना जानते हैं, इसलिए बदनाम मत कीजिए मुसलमानों को आप।
एक सेकंड तस्लीम रहमानी, इंतजार करिए, शालीनता दिखाइए,
आइए जामिया नगर में मेरे पास
सुधांशु
शालीनता दिखाइए।
आपको पूरा जामिया का
त्रिवेदी मुसलमानों को
अरे
स्टूडेंट
मैंने बहस शुरू आपसे
क्या
साफ
और जामिया के
करी
दिखा रहे हैं?
है ना,
रेजिडेंट
नहीं,
जो पढ़ नहीं
7 लाख।
मैंने बहस शुरू आपसे करी थी।
सकता वो बिल।
मैं जफर सरेशवाला का रुख करता हूं, दानेश्वर व्यक्ति हैं जफर सरेशवाला, प्रदर्शनकारी पत्थर लेके नहीं आते। आज जब मैं ये बात कह रहा हूं तो मेरा दिल पसीज रहा है। आज हमारी ओबी वैन को जलाया गया, हमारा रिपोर्टर नहीं, सिर्फ हमारी ओबी वैन नहीं, कई ओबी वैन के साथ ये हुआ। कई रिपोर्टरों ने अपनी जान बचाई, कई कैमरामैन भाग खड़े हुए। जामिया में जो हुआ था वो हम सबके सामने विजुअल्स हम देख सकते हैं। ये लोग प्रदर्शनकारी हैं, पेट्रोल बमों के साथ, पत्थरों के साथ ये प्रदर्शनकारी हैं, ये विरोध कर रहे हैं। सोर्सेस कहते हैं कि आईएसआई इस देश को चलाना चाहता है।
देखिए अमीश जी, ये जो कुछ भी यानी 0.01% भी वायलेंस किसी भी प्रदर्शन में हो तो वो बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है, सवाल ही नहीं पैदा होता। और मैं हमेशा, जो जो प्रदर्शन करने वाले जो एक हफ्ते से जहां जहां हो रहे थे, मैं डायरेक्टली उनसे बात करता था, मैं ट्वीट करता था कि देखो आपका राइट है, आपका प्रदर्शन करना आपका राइट है, लेकिन जरा भी, जरा भी वायलेंस उसकी गुंजाइश ही नहीं है।
वाजिब बात।
पत्थर तो क्या, एक कंकरी मारने की भी गुंजाइश नहीं है। तो जो भी हुआ है, अगर आज आपकी ओबी वैन या कुछ भी, या जो पब्लिक प्रॉपर्टी या बस या कुछ भी, उसका सवाल ही नहीं पैदा होता और हम उसका सख्त से सख्त लफ्जों में कंडेम करते हैं। अब मैं एक बात ये कहना चाहता हूं कि देखिए, एक बात जो चलाई जा रही है, मैं बहुत ही स्पष्ट तौर पर यह कहना चाहता हूं कि ये जो citizenship amendment act जो है, उससे मुसलमानों को कोई आपत्ति नहीं है। अगर पड़ोस के मुल्क के, अफगानिस्तान के, पाकिस्तान के या बांग्लादेश के हमारे नॉन मुस्लिम भाई परसिक्यूटेड हैं और अगर वो यहां आए हैं और अगर हमारी हुकूमत उनको इज्जत की जिंदगी दे रही है, तो किसी भी मुसलमान को अमीश जी उस पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम कहां है?
ये बात कही जाती थी इतने दिनों से और आग वहां से लगी कि भाई ये CAA जो है ये प्रॉब्लम नहीं है, इसके बाद NRC आएगा। और बीजेपी के वरिष्ठ जो ब्लू आइड बॉय हैं वो जगह जगह जाकर टीवी पर खुल्लम खुल्ला ये कहते थे कि जो हिंदू अगर NRC में नहीं आएगा तो उसको CAA के जरिए हम नागरिकता दे देंगे, लेकिन अगर कोई मुसलमान अगर आ गया तो उसको हम डिटेंशन सेंटर में डालेंगे। ये आग वहां से लगी। लेकिन 2-3 दिन पहले प्राइम मिनिस्टर साहब ने और होम मिनिस्टर साहब ने कुछ बातें कही तो उसने बाम का काम किया है।
जी,
और मैं समझता हूं कि सुधांशु त्रिवेदी जैसे लोग और प्रधानमंत्री और होम मिनिस्टर साहब को खुलकर आने की जरूरत है और ये आश्वस्त करने की जरूरत है कि इस मुल्क का जो मुसलमान है उसको ये मुल्क की सिटीजनशिप से उसको कोई problem नहीं है, ये करने की जरूरत है।
पर क्या करिएगा? आपके सामने एक लर्नेड PhD युवा इस्लामिक स्कॉलर बैठे हुए हैं और वो किस तरह की भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं? तस्लीम रहमानी जैसे पढ़े लिखे लोग किस भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं? ये जेपी आंदोलन है क्या?
नहीं, देखिए, मैंने तो अमीश जी पहले ही कहा,
ये अन्ना आंदोलन से कंपेयर किया जा सकता है इस पूरे घटनाक्रम को?
नहीं, इवन तस्लीम रहमानी साहब ने भी कंडेम ही किया है, जमाई साहब ने भी कंडेम किया है कि सवाल ही नहीं पैदा होता। अब अगर कोई, इसलिए मैं तो ये कहता था जो लोग डेमोन्स्ट्रेशन लेके चलते थे, मैं उनको कहता था कि देखो आपके अंदर अगर 2-4 भी ऐसे लोग अगर शामिल हो गए तो आपकी सारी मूवमेंट खराब हो जाएगी।
दो चार,
ये जरूरत आपकी है, यानी जो डेमोन्स्ट्रेशन लेकर चलने वाले हैं ये उनकी जिम्मेदारी है कि उनके यहाँ एक आदमी भी ऐसा नहीं होना चाहिए।
ठीक है, आपने अपनी बात को रखा, अब आपने अपनी बात को रखा, अब अवनीश अवस्थी।
तो ये बात तो अलग है, लेकिन अब मैं ये कहता हूं कि प्राइम मिनिस्टर साहब को और होम मिनिस्टर साहब को खुलकर
तस्लीम रहमानी को जवाब देना चाहता था।
जी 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 जी
आश्वस्त करने की जरूरत है और जिस दिन ये हो गया तो मैं समझता हूं ये सारी चीज खत्म हो जाएगी।
बात की बात हो तो तब तो समझ में आती है बात।
जी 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 अवनीश अवस्थी।
अमीश, तस्लीम रहमानी ने आज जो बात कही है, मैं एक बात कहता हूं कि अभी कहते हैं कि अफवाह ना फैलाएं, व्हाट्सएप पे ना फैलाएं। यहाँ पर तो सार्वजनिक रूप से दिल्ली के उप मुख्यमंत्री ने एक ट्वीट किया कि ये बस जल गई है, सबने देखा कि वो बस जली हुई नहीं है। इतना बड़ा झूठ फैलाने वाला व्यक्ति कौन है? आप कहाँ ISI कर रहे हैं? इस देश के लोग हैं, इस देश की सियासत के लोग हैं। और मैं आपको कह रहा हूं कि टेलीविजन,
अमनतुल्लाह खान ने जो बोला, आम आदमी पार्टी के विधायक अमनतुल्लाह खान ने जो बोला, और अरविंद केजरीवाल के मुंह से एक शब्द नहीं निकला उसके लिए।
मैं कह रहा हूं टेलीविजन पर बैठ, मैं कह रहा हूं टेलीविजन पर बैठ करके जो लोग अफवाह और झूठ फैलाते हैं, सरेआम झूठ बोलते हैं और बोलते हैं लोग और सरेआम बोलते हैं, क्या उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होनी चाहिए क्या? क्योंकि वो टेलीविजन के चैनल पर आकर बोल गए या कोई सेलिब्रिटी है इसलिए नहीं बोल सकते क्या वो? तस्लीम रहमानी, मैं आपको बताऊं हिंदुस्तान की रवायत क्या है। हिंदुस्तान की रवायत यह है कि इसी देश में कश्मीर से 5 लाख हिंदुओं को निकाला गया, लेकिन सवाल तस्लीम रहमानी आपके बीच में नहीं बोला था मैं, आपको मालूम है ना, आपके बीच में नहीं बोला था, आपके बीच में नहीं बोला था ना मैं, आपके बीच में नहीं बोला था।
रहा है देश बता रहा है आपको कि हिंदुस्तान की रिवायत क्या है। आपको नहीं, आपको पूरा देश बता रहा है कि भारत की रिवायत क्या है। आपको मालूम होना चाहिए, आपको आपको सीखना पड़ेगा, भारत की रिवायत क्या है ये आपको सीखना पड़ेगा।
इसी देश इसी देश में कश्मीर से रातों रात 5 लाख हिंदू निकाल दिए गए, लेकिन कानून के तहत, संविधान के तहत, संविधान, ये झूठ है, ये झूठ है, ये झूठ है, ये तस्लीम रहमानी झूठ है।
ये झूठ आपने फैलाया है, ये झूठ आपने फैलाया है, ये आपने फैलाया है झूठ, ये आपका फैलाया हुआ झूठ है, ये आपका फैलाया हुआ झूठ है। आप साबित नहीं कर सकते 5 लाख लोग निकाले गए, आप साबित नहीं कर, आपके पास कोई तथ्य नहीं है।
ये देख लो दर्शकों, देख लो दर्शकों, देख लो कि तस्लीम रहमानी, मैं ये आप जो कहते हैं ना सोते हुए को जगाना,
यही झूठ फैला के, यही झूठ फैला के, यही झूठ फैला के देश को
रहमानी साहब आपके बीच
ये
बांटने की कोशिश की आपने।
में नहीं बोले थे,
अरे आज मुझे फख्र है, आज मुझे फख्र है कि ये भारत खड़ा हुआ है और आपके झूठ का, आप, मैंने नहीं कहा एक भी हिंदू, मैंने एक भी हिंदू नहीं कहा, यही
रहमानी साहब ये कह रहे हैं कि कश्मीर से एक भी हिंदू को निकाला नहीं गया। ये तस्लीम रहमानी है सरेआम झूठ बोलने वाले। अब इनको समझ लो कि कितना बड़ा झूठ बोलते हैं ये।
देखिए कश्मीर से
झूठ है। अभी
नहीं नहीं
हिंदुओं को निकाला गया, लेकिन आज उस बहस का वक्त
देखिए मुंह दर मुंह झूठ बोल रहे,
नहीं
नहीं है,
मैंने नहीं कहा,
नहीं, बहस नहीं, मैं कह रहा हूं कि कोई
आज
मैंने 5 लाख को
विरोध, मैं कह रहा हूं
उस बहस का वक्त नहीं है
खंडन किया है, मैंने 5 लाख को खंडन किया
विरोध क्या तरीका क्या होता है,
सर।
है।
विरोध
हम यहां से
आपको झूठ की
का तरीका क्या
सर, मेरा
ट्रेनिंग
होता है,
निवेदन यह है
दी गई है, आप
मैं कह रहा हूं विरोध का तरीका क्या
सर, सर सारी
ट्रेंड
होता है,
बातें आपकी सही, एक सेकंड
झूठे हैं, आप ट्रेंड झूठे हैं,
विरोध का तरीका क्या होता है।
नहीं अवस्थी
एक बात,
आपको ट्रेनिंग दी गई
जी, अवस्थी एक,
दूसरी बात, आज
है झूठ की। अरे आज बताइए,
तस्लीम रहमानी कम से कम इतनी तो शालीनता रखो।
मैं सिर्फ उन लोगों को जो
योगेंद्र यादव के हाथों में पत्थर थे, योगेंद्र यादव के हाथ में पत्थर थे,
वो व्यक्ति 25 मिनट बाद बोलने आया है।
मैं इसीलिए कह रहा हूं, मैं इसीलिए कह रहा हूं तस्लीम रहमानी आप बीच में मत बोलो, सुनने की हिम्मत रखो, फिर सुनने की हिम्मत रखो।
प्रशांत भूषण के हाथों में पत्थर थे, डी राजा के हाथों में पत्थर थे, मेरे हाथों में पत्थर था। किसके हाथों में थे पत्थर? किसके हाथों में थे
मैं कह रहा हूं
तस्लीम रहमानी
पत्थर?
तस्लीम रहमानी ने
साहब निवेदन को स्वीकार करिए।
नहीं, आप रखिए, आप सच बोलने की हिम्मत कीजिए, आप सच बोलने की
कोई कंडेम नहीं किया, मैं सिर्फ इतनी बात कह रहा हूं कि उन लोगों के सामने भी सवाल रखने की जरूरत है जो कह रहे हैं कि इस अहिंसक प्रदर्शन में पुलिस की एट्रोसिटीज हुई हैं, लोग बस जला दिए गए, पेट्रोल बम के साथ आए, पत्थरबाजी हुई, बाकायदा पत्रकार घायल हुए, उसके बावजूद योगेंद्र यादव कह रहे हैं कि यह अहिंसक प्रदर्शन था। क्या इन लोगों के साथ कुछ नहीं होना चाहिए? देश की जनता इनकी आंखों को खोल करके दिखाए इनकी आंखों को कि यह अहिंसक होता है, ये पत्थर फेंक रहा है सामने आपके, हेलमेट पहन करके फेंक रहा है, ये अहिंसक है।
जी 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 जी, तौसीफ खान जी, तौसीफ खान, तौसीफ खान, तौसीफ खान,
ये
आइडेंटिफाई कीजिए कौन है।
ठीक है ठीक है ठीक।
तमाम बॉलीवुड के लोग फरहान अख्तर जैसे जिनको लगता है कि यह अहिंसक प्रदर्शन है,
हम में से नहीं है, हम में से नहीं है, जो भी है हम में से नहीं है जो पत्थर फेंक रहा है।
नहीं आंखें नहीं, कई लोगों की आंखें बंद हैं, शायद खुलेंगी, शायद खुलेंगी इस सब के बाद। लेकिन तौसीफ खान, ये कहीं से शांतिपूर्ण नहीं है और जननायक जयप्रकाश नारायण के आंदोलन के साथ इसको कंपेयर करना, मैं बहुत बड़े शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं, जघन्य अपराध है। जघन्य अपराध इसलिए है कि जयप्रकाश ने आंदोलन किया था लोकतंत्र को बचाने के लिए, और यह है अराजकता को बचाने का काम।
नहीं, ये
इनको बचाना अराजकता को बचाना है। पत्थरबाजी और जिस तरह के नारे लगाए जा रहे हैं, आप, मैं टेलीविजन चैनल पर नहीं दिखा सकता वो नारे।
और भड़क जाएगी जनता।
आप ही बोल लीजिए, फिर मुझे मत बोलने दीजिए, आप ही बोल लीजिए।
बोलिए तो सवाल है तौसीफ खान,
अरे सुनिए तो ना,
जयप्रकाश नारायण
तौसीफ खान सवाल है, इतने उत्तेजित मत होइए।
ने जो आंदोलन किया था बिल्कुल बिल्कुल वैसा ही बिल्कुल वैसा ही आंदोलन है। ये देश के संविधान को बचाने का आंदोलन है, देश को बचाने का आंदोलन है, क्योंकि देश को आज बीजेपी आरएसएस हिंदू और मुस्लिम में बांटने का काम कर रही है। ये जो विरोध है CAA को लेकर के, एनआरसी को लेकर के, काफी दिनों से चल रहा है। सरकार के पास को सरकार पूरा पूरा उनको पास में इंफॉर्मेशन है कि इसका विरोध होगा, उसके बावजूद इन्होंने ये बिल को लेकर के आए पार्लियामेंट में, विरोध होता रहा। उसके बावजूद प्रधानमंत्री जी ने क्या किया, कुछ दिन पहले झारखंड की रैली में कह दिया कि आप जो है प्रोटेस्टर्स को you can identify them by the clothes, आप उनको उनके कपड़े के बेसिस पे उनको पहचाना जा सकते हैं। तो ये अराजकता कौन फैलाने की कोशिश कर रहे हैं? क्या हमारे प्रधानमंत्री की जो एडवाइजर्स हैं उनके वो उनको जाकर के उनके बात नहीं बताते हैं कि इंटेलिजेंस ब्यूरो का क्या इनपुट है कि आप इस बिल को आप इसको वापस ले लीजिए, इसका विरोध हो रहा है, हर जगह से विरोध हो रहा है, और आप बात करते हैं कि हिंसा करने की। आप मुझे एक बात बताइए, कॉमन सेंस लॉजिक, अगर आज आप विरोध का प्रदर्शन का आप आयोजन करेंगे तो उसमें हिंसा से किसको फायदा होगा?
तौसीफ खान, ये पत्थर कहां से आएंगे?
जो लोग प्रदर्शन कर रहे हैं उनको फायदा होगा या वो लोग जो उनके खिलाफ हैं?
पुलिस की गाड़ियां कौन जलाएगा? मीडिया की गाड़ियां कौन जलाएगा? मीडिया को कौन मारेगा?
पुलिस की गाड़ियां वही जलाएगी, पुलिस की गाड़ियां वही जलाएगी जो चाहती है कि विरोध
रिपोर्टर्स को कौन मारेगा? वाह,
यही मनीष सिसोदिया का बयान है,
प्रदर्शन नाकाम हो जाए।
एक सेकेंड एक सेकेंड,
विरोध प्रदर्शन
यही मनीष सिसोदिया का बयान
ये झूठ पकड़ा गया दिल्ली के
कामयाब होने के लिए
है जो
अंदर।
पुलिस
रुकिए रुकिए
सामने आ गया, झूठ पकड़ा गया।
गाड़ी नहीं जलाई जाती, विरोध प्रदर्शन नाकाम हो जाए इसलिए पुलिस गाड़ी जलाई जाती है, और ये जलाने का काम वो लोग करेंगे जो चाहते हैं कि ये प्रदर्शन नाकाम हो जाए।
रुकिए, सुधांशु को जवाब देने दीजिए कि सरकार जवाब देगी इस बात का। नहीं, बड़ा आरोप लगा रहे आप सुधांशु। सुधांशु, ना मुकदमा ना इन्वेस्टिगेशन, टीएमसी की क्लीन चिट इनको कि ये सब लोग, ये सब तो सरकार कर रही है, ये तो बेचारे हैं, ये शांतिपूर्ण ढंग से आते हैं। ये 5000 लोग, 10,000 लोग, तस्लीम रहमानी कह रहे हैं कि देश सड़कों पर है, ये कह रहे हैं कि बीजेपी के लोग जलवा रहे हैं, तो सड़कों में बीजेपी के लोग ही हैं क्या?
जब सरकार पकड़े तो बचाने मत आना इनको,
और
मैं इस बात का जवाब देता हूं
सरकार पकड़े तो बचाने मत आना इनको।
एक सेकेंड, सुधांशु त्रिवेदी,
आमिश जी, मैं जवाब देता हूं। देखिए जफर सरेशवाला जी ने जो बात कही, मैं उस बात से आगे बढ़ाता हूं। उन्होंने कहा कि मुसलमानों में इस प्रकार का एक कंफ्यूजन, संदेह पैदा हो रहा है। बहुत साफ बात है कि उनको ना, जिसके पास पेपर नहीं होंगे उन्हें कंसंट्रेशन कैंप में डाल दिया जाएगा, ऐसा कर दिया जाएगा। अरे भाई, किसके पास? विदेशी मुसलमान के पास, पाकिस्तान बांग्लादेश का, भारत से तो कोई मतलब नहीं। और मैं उसका प्रमाण देता हूं, सामान्यतः इलेक्शन होता है तो वोटिंग होती है 75%, 73%, 74% मैक्सिमम। और आप सारे मीडिया चैनल वाले दिखाते हैं यदि 75% वोटिंग होती है तो मुस्लिम समाज में 95% वोटिंग होती है। तो मैं पूरी ईमानदारी से पूछना चाहता हूं, भैया कौन सा ऐसा वोट है जो बगैर आईडी कार्ड के पड़ जाता है? तो इसका मतलब सारे भारतीय मुसलमानों के पास तो वैलिड आईडी कार्ड है, मतदाता निर्वाचन प्रमाण पत्र है, उनको किसी भी प्रकार का कोई डर संदेह होने का कोई आधार ही नहीं है। अब मैं उसी इलेक्शन से आता हूं, यह आधार कौन पैदा कर रहा है? जो चुनावी राजनीति में ध्वस्त हो चुके हैं, कांग्रेस और वामपंथी, चुनावी समर के दगे हुए कारतूस मुसलमानों के कंधे पर रखकर फायरिंग करना चाहते हैं। और मुस्लिम समाज को समझना चाहिए कि इनकी घुड़सवारी के लिए घोड़ा मत बनिए।
तौसीफ खान जवाब जी।
आप पहले भी इस तरह के गच्चे खा चुके हैं। राम मंदिर आंदोलन में भी इन्होंने आपके सर पर रख के बहुत सवारी की। किसको फायदा हुआ? फायदा हुआ लालू को, मुलायम को, कम्युनिस्टों को, और नुकसान हुआ आपको।
बहुत अच्छी बात है, आप बहुत अच्छी बात है।
इसलिए मैं कह रहा हूं वक्त की नजाकत और हकीकत को समझिए।
तो सुधांशु जी,
और इसीलिए मैंने कहा सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल को पढ़ने के लिए जितनी पढ़ाई लिखाई चाहिए वो केवल 10% मुसलमानों के
आप कैसे आ गए? आप कैसे सत्ता में
ठीक
पास है।
303 सीटें ले आए?
पढ़े लिखे लोग
है, ठीक है, जवाब जवाब
फिर
समझाएं,
तौसीफ खान
303 सीटें
ना कि
से जवाब ले लीजिए।
आपको कैसे मिली?
भड़काएं।
तौसीफ खान जवाब, अब आप
जी आप
303
तौसीफ खान की बारी है, जवाब।
बोल दीजिए
सीटें कैसे मिली?
वारिस मैं आपके पास आ
नरेंद्र मोदी जी को
आपको फायदा नहीं हुआ?
रहा हूं,
कि धर्म
फायदा तो
प्लीज कनेक्ट वारिस पठान।
वाला क्राइटेरिया हटा ले।
आपने उठाया। अरे मलाई तो
आप नरेंद्र मोदी जी से कह दीजिए कि ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल में जो टेस्ट है, धर्म वाला टेस्ट, इसको हटा ले। आप ये बात कह दीजिए नरेंद्र मोदी जी से। आप कह दीजिए कि CAA का विरोध हो रहा है, आप उसको वापस ले लीजिए। आप कह दीजिए कि एनआरसी ना लाएं, लोग उसका विरोध कर रहे हैं, क्योंकि जब भी एनआरसी आएगा, एनआरसी के साथ में सीए को देखे और आपको पता चलेगा कि देश से बाहर फेंके जाएंगे तो मुसलमान फेंके जाएंगे, क्योंकि उन्हें उनके पास में कागज नहीं होगा, उसके बावजूद दूसरे धर्म।
ठीक है, बड़ी खबर आ रही है, बड़ी खबर आ रही है बनासकांठा से, गुजरात के बनासकांठा से बहुत बड़ी खबर आ रही है। सीधा उस बड़ी खबर का मैं रुख करता हूं। गुजरात के बनासकांठा में भीड़ ने हिंसा करी है और इस शांतिपूर्ण भीड़ ने, गुंडों ने पुलिस की गाड़ी पर हमला कर दिया। यह भी शांतिपूर्ण प्रदर्शन था, लेकिन गुंडों ने पुलिस की गाड़ी पर हमला कर दिया गुजरात के बनासकांठा के अंदर। अब मैं सीधा वारिस पठान का रुख करता हूं। वारिस पठान, विजुअल हमारे सामने है। गुजरात के बनासकांठा में शांतिपूर्ण प्रदर्शन जिसका नाम दिया जा रहा था, अधिकतर इसमें मुस्लिम वर्ग के लोग थे। उस प्रदर्शन के दौरान आप देखिए क्या हुआ है, विजुअल आपकी स्क्रीन पर है, किस तरह का हमला हुआ है
देखिए अमीश भाई, सबसे पहले तो किसी भी आप वायलेंस को मुसलमानों के साथ मत जोड़िए प्लीज।
गुजरात के बनासकांठा में पुलिस की गाड़ी पर।
आज वायलेंस जो भी हो रहा है, वायलेंस का खंडन तो सब करते हैं, कोई वायलेंट नहीं चाहता है, मगर प्रदर्शन देश भर में हो रहे हैं। मैं अभी एक प्रदर्शन में से आ रहा हूं जो मुंबई में हुआ, हजारों लाखों लोगों की भीड़ थी। क्या हुआ? कोई वायलेंस हुआ? नहीं हुआ। लोगों का आक्रोश पब्लिक के सामने है, सरकार के सामने आ रहा है। ये जो प्रदर्शन कर रहे हैं लोग अमीश भाई, ये वो लोग हैं जो संविधान की धज्जियां उड़ने नहीं देना चाहते। ये वो लोग हैं जो डेमोक्रेसी की रक्षा करना चाहते हैं। ये वो लोग हैं जो सेकुलरिज्म, प्लुरलिज्म की रक्षा करने के लिए रास्ते पे उतरे।
मैं पूछ रहा हूं, ये जो विजुअल के अंदर, नहीं ये तस्वीर चलाइए, ये विजुअल के अंदर डेमोक्रेसी की कैसी रक्षा हो रही है? पुलिस की गाड़ी को जलाकर, मीडिया की गाड़ी को जलाकर, पुलिस की गाड़ी को तोड़कर, देखिए ना इसमें डेमोक्रेसी की रक्षा कौन है?
नहीं, आप देखिए रास्ते, अरे अब तो डेमोक्रेसी को बचाने के लिए प्रोटेस्ट करना पड़ेगा। अच्छा सुनिए, आप आइए, आप बोलिए या तो मुझे बोले अमीश भाई।
गाड़ी को पलटने की कोशिश है, पुलिस वालों को मारने की कोशिश है। ये कौन सा, ये इसमें कौन से लोकतंत्र की रक्षा हो रही है मुझे बताइए।
अभी सुनिए अमीश भाई, अब देश इस रास्ते पे चला गया है कि हमको अब तो डेमोक्रेसी बचाने के लिए प्रदर्शन करना पड़ेगा।
किस रास्ते पे? देश नहीं कुछ गुंडे, देश नहीं कुछ गुंडे गए हैं।
पुलिस ने सैकड़ों जगहों के ऊपर सेक्शन 144 लगा दिया है। प्रोटेस्ट करना संविधान ने अधिकार दिया है नागरिक, कहां वायलेंट नहीं होना चाहिए, मगर प्रोटेस्ट कर सकते हैं डेमोक्रेटिक वे में।
प्रोटेस्ट करिए, प्रोटेस्ट मैंने भी करा है, प्रोटेस्ट मैंने भी करा है, लेकिन पेट्रोल बम लेकर नहीं करा।
मैं मुझे सुनिए तो सही अमीश भाई, सुनिए सुनिए,
कितनी बारी प्रोटेस्ट आप पेट्रोल बम लेके गए हैं, पत्थर लेके गए हैं? वारिस भाई
नहीं नहीं सुनिए, जामिया मिलिया में जब पुलिस घुस गई तो कौन से अंदर से पेट्रोल बम मिल गए, कौन सी लाइब्रेरी के अंदर पेट्रोल बम मिल गए, कितने स्टूडेंट उसके अंदर थे?
जवाब मैं दूंगा,
स्टूडेंट तो कोई भी अरेस्ट नहीं हुआ था, स्टूडेंट कोई इन्वॉल्व ही नहीं था। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में पुलिस घुस गई, एक लड़के की आंख फोड़ दिया, दो लड़के आज भी आईसीयू में एडमिट है, तो वहां तो पेट्रोल बम और अंगार और आग गोले तो नहीं मिले ना, वहां तो पुलिस घुस गई गन, बुलेट और टीयर गैस लेकर, और निहत्थे स्टूडेंट थे।
जवाब मैं दूंगा।
तो ये धांधली आपको सरकार की नहीं दिखती, इसमें आप
अलीगढ़ मुस्लिम
ये गलत बात है वारिस, ये गलत बात है,
मोदी और अमित शाह को गुनेगार नहीं समझाओगे।
यूनिवर्सिटी के प्रॉक्टर ने पुलिस बुलाई
बस आप सिर्फ ये बोलोगे कि
गलत बात है
थी।
वायलेंस क्यों हुआ,
ये। वहां पर जामिया कैंपस के अंदर 35,000 लोग कहां से आए?
ये वायलेंस को आपको नहीं दिख रहा है? पुलिस की गुंडागिर्दी, ये दिल्ली पुलिस की गुंडागिर्दी वायलेंस नहीं है।
जामिया कैंपस के अंदर गीले कंबल कहां से आए? जामिया कैंपस के अंदर पत्थर कहां से आए? कहां से आए? कहां से आए?
जामिया कैंपस के अंदर जब पुलिस घुसी तो क्या उनको कोई आग के गोले मिले?
जामिया कैंपस के अंदर से पत्थरबाजी कैसे हुई? जामिया कैंपस के अंदर 35,000 लोग कैसे गए, कैसे आए वहां पर?
जामिया कैंपस में पुलिस घुसी जहां लड़कियां रह रही थी। जामिया किसने बोला आपको?
4 बसें जलाई गई।
कहां से आंकड़ा लाया आप? ये कहां से आंकड़ा लाए? एक भी स्टूडेंट अरेस्ट नहीं हुआ है। जो 20 लोगों को अरेस्ट किया है, कोई भी जामिया का स्टूडेंट नहीं है, कोई भी जामिया का स्टूडेंट नहीं है उसमें।
अरे उन्होंने खुद वाइस चांसलर ने कहा 750 तो फेक I card पकड़े गए। ये 750 फेक I card किसने बनवाए थे?
जो 20 लोगों को arrest किया गया, एक भी जामिया का स्टूडेंट नहीं है। बताइए मुझे, ये पुलिस का frustration है, जो वो दिल्ली की पुलिस का फ्रस्ट्रेशन था, जो लॉयर के खिलाफ नहीं निकाल सके तो मासूम स्टूडेंट के खिलाफ निकाला।
750 फेक I card किसने बनवाए थे? किसने बनवाए थे ये? किसने बनवाए थे? ये जो बस जलाने की कही कि पुलिस बस जला रही है, वो बस साबुत पाई गई।
वो स्टूडेंट जो हमारे देश का भविष्य है, वो स्टूडेंट जो संविधान के दायरे में रहकर सरकार के विरुद्ध अपनी बात रखना चाहता था, ये वो स्टूडेंट है जो सेकुलरिज्म को बचाने के लिए रास्ते पे उतरा है।
अंदर से पत्थरबाजी। जामिया के लोग जानते हैं वारिस पठान,
ये वो स्टूडेंट है जो
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक
ये अफवाह
डेमोक्रेसी को बचाने के
सेकंड,
फैलाने की बात मत करो।
लिए रास्ते पे उतरा था।
इसकी
मैं कह रहा हूं
आपने उनके अंदर घुस गए, जामिया में घुस गए।
बाकायदा फुटेज है,
नहीं,
आज सुनिए
बाकायदा फुटेज है। ये मैं बता रहा हूं आपको,
जफर सरेशवाला,
सुनिए, मैं
ये मैं आपको अंदर
जफर
खामोश बैठा हुआ था जब
की खबर बता रहा
सरेशवाला,
आप लोग बोल
हूं,
जफर सरेशवाला कौन है दीजिए।
रहे थे। सुनिए,
बाकायदा फुटेज है वहां के लड़कों की।
All audios down, all audios down.
हार्वर्ड में
Can I get Zafar Sareshwala on screen? Zafar Sareshwala, आप से मैं ये सवाल पूछना चाहता हूं, जामिया में जो कुछ हुआ हमारे समक्ष है, बहुत सी बातें हुई, लेकिन क्या इन गुंडों को कवर फायर देकर हम इस देश का नुकसान कर रहे हैं?
अमीश जी देखिए, जामिया में तो एक चीज साफ आ गई है। वहां के पुलिस कमिश्नर ने और डिप्यूटी कमिश्नर जो साउथ के थे, उन्होंने कहा कि स्टूडेंट्स की तो कोई इन्वॉल्वमेंट थी ही नहीं।
पर अंदर कैसे पहुंचे लोग?
यानी जामिया के स्टूडेंट, सुनिए, अब वो तो देखिए कि वो बाहर के लोग आए या लोग थे, लेकिन स्टूडेंट उसमें नहीं थे बिल्कुल। अच्छा, सेम अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में यूपी के डीजीपी साहब ने साफ कहा कि भाई स्टूडेंट्स उसमें बिल्कुल इन्वॉल्व नहीं थे। और हमारी तरफ से देखिए, ये यूपी के डीजीपी ने कहा है कि हमारी तरफ से जो बच्चों को इंजरी हुई है या बंदूक की गोली है या जो भी है, तो हम इंक्वायरी करेंगे। इसी तरह दिल्ली के मामले में भी दिल्ली पुलिस ने कहा है कि जो बच्चों को गोली लगी है, जिस बच्चे की आंख गई है, तो उस पर हम इंक्वायरी करेंगे। तो दोनों जगह पर बच्चों की इन्वॉल्वमेंट नहीं थी, वो एंटी सोशल एलिमेंट्स होंगे और उसको आइडेंटिफाई करने की जिम्मेदारी वो पुलिस की है।
लेकिन एक ब्रिगेड है इस देश के अंदर, जो एक ब्रिगेड है जो प्रदर्शनकारियों पर, जो ये गुंडे हैं, इन पर अगर पुलिस कार्रवाई कुछ करती है तो उस पर वो उहापोह मचा देते हैं, उस पर जरूर जवाब देना चाहिए आपको। वारिस पठान, ओवैसी
नहीं देखिए, गुंडों को पुलिस अगर कुछ
मगर स्टूडेंट के खिलाफ
साहब,
भी करती है, नहीं, अगर ये anti
क्यों? स्टूडेंट के खिलाफ क्यों?
बच्चों को बदनाम किया है।
स्टूडेंटों को जाके मारना ये गुंडागिर्दी नहीं है।
social elements.
स्टूडेंटों को कैंपस में घुस के मारना गुंडागिर्दी नहीं है। ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के कैंपस में जाकर मारना बच्चों को गुंडागर्दी नहीं है। तो किस तरह का डेमोक्रेसी में हम रह रहे हैं?
पुलिस की जाति दुश्मनी थी, पुलिस की जाति
हम तो डेमोक्रेसी के अंदर रहकर अपने बात का प्रदर्शन
मैं ब्रेक
दुश्मनी थी।
कर रहे हैं। और याद रखो Amish Devgan, स्टूडेंट इस देश का भविष्य है।
के लिए रुक रहा हूं, मैं ब्रेक के लिए रुक रहा हूं, मैं ब्रेक के बाद वापस आता हूं। Aar Paar का ये जबरदस्त एडिशन चल रहा है, लेकिन शांति बनाए रखिए, शांति बनाए रखिए और अफवाहों को दरकिनार करिए। ये लोग इस देश को कहां लेके जाना चाहते हैं, ये कुछ गुंडे हैं जो इस देश को कहां लेके जाना चाहते हैं। ये विरोध प्रदर्शन नहीं है, ये लोग गलत कर रहे हैं इस मुल्क के साथ। मैं ब्रेक के बाद वापस आ रहा हूं। लगभग आज से 16 साल पहले डॉक्टर मनमोहन सिंह ने यही सवाल सदन में पूछा था, यही सवाल सदन में पूछा था और ये सवाल मैं आपको सुना सकता हूं। और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ने इसका जवाब, तत्कालीन deputy prime minister L.K. Advani ने उसका जवाब दिया था कि माइनॉरिटीज यानी हिंदू, सिख, ईसाई, बौद्ध, ये बहुत तकलीफ में है पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में, इनके प्रति, इनकी नागरिकता के प्रति सरकार को सोचना चाहिए। लेकिन तब डॉक्टर मनमोहन सिंह ये कह रहे थे, लेकिन आज राहुल गांधी की कांग्रेस ये क्यों कह रही है, इसका जवाब तो देना होगा। लेकिन ममता बनर्जी तो एक रत्ती और आगे बढ़ गई, वो इस पूरे मामले में यूएन लेके जाना चाहती है इस पूरे मामले को। मैं आपसे तौसीफ भाई जानना चाहता हूं, यूएन जाए ये मामला पूरे देश की स्थिति को हम यूएन में लेके जाना चाहते हैं।
देखिए, कानून पास होने के बाद में, हाँ आप मुझे बोलने
जी जी जी, 30 सेकेंड
दे दीजिए, आपने सवाल कर लिया ना। देखिए, कानून पास हो गया, लोग विरोध कर रहे हैं। बीजेपी का यह कहना है कि भारत की जनता चाहती है कि यह कानून रहे, भारत की जनता चाहती है कि एनआरसी हो और CAA हो। उस पर उन्होंने कहा है कि नहीं, भारत की जनता ये नहीं चाहती, इसलिए तो भारत की जनता सड़क में प्रदर्शन कर रही है। भारत की जनता CAA और नागरिकता कानून को, एनआरसी को नहीं चाहती है और इनका दावा कि वो चाहती है।
बोलिए आपने। ना आपको भारत की सरकार पे भरोसा है, ना भारत के राष्ट्रपति पे भरोसा है, ना अपने राज्य के गवर्नर पे भरोसा है, ना भारत के हाई कोर्ट, ना कि भारत के हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट पे भरोसा आपको, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में है ना मामला।
तो इसलिए चैलेंज है, इसलिए चैलेंज है। अरे भाई, इसलिए बीजेपी को चैलेंज है, बीजेपी को चैलेंज है कि आप जो है अल्टीमेटम करा लीजिए, भारत के हर एक जनता से पूछ लीजिए, भारत की जनता से आप टेस्ट करवा लीजिए।
आप यूएन जाने की बात करें, नहीं, आप जनमत संग्रह कैसे कराएंगे हमारे देश के अंदर? कमाल की बात करते हैं आप सुधांशु त्रिवेदी, ये तो कमाल हो गया।
ममता बनर्जी का चैलेंज है, ममता बनर्जी ने चैलेंज किया कि आप कहते हैं कि भारत की जनता चाहती है, तो आप पूछ लीजिए भारत की जनता से। एक इंडिपेंडेंट लोग रहे, इंडिपेंडेंट मशीनरी के सामने भारत की हर एक जनता बोल दे, भारत की जनता वोट दे देगी कि हाँ उन्हें एनआरसी चाहिए या CAA चाहिए, वो जनता स्पष्ट कर देगी।
तो फिर आप अपने हर फैसले में बंगाल की जनता से पूछते हैं। अभी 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 लोकसभा का चुनाव हुआ था, आपकी हालत पतली हुई है वहां पर, आपकी जनता ने आपको रिजेक्ट कर दिया, क्या मानेंगे क्या? 5 साल के लिए सरकार चुनी जाती है या 6 महीने में जनमत संग्रह होते हैं?
बीजेपी नहीं बोलेगी, बीजेपी नहीं बोलेगी कि जनता क्या चाहती है, जनता खुद बोलेगी कि जनता क्या चाहती है।
मजाक कर रहे हैं क्या आप लोग? पश्चिम बंगाल के अंदर आप पश्चिम बंगाल के अंदर आपकी पॉलिटिकल हार हुई लोकसभा चुनाव के अंदर, क्या करिएगा?
जनता क्या चाहती है वो प्रदर्शन दे रही है सड़क में उतर करके, सड़क में उतर करके जनता ने प्रदर्शन किया है और जनता ने कहा है कि उन्हें नागरिकता बिल नहीं चाहिए।
पश्चिम बंगाल में आपकी लोकसभा चुनाव में पश्चिम बंगाल में आपकी हार हुई, क्या करिएगा? जनमत संग्रह कराएंगे क्या पश्चिम बंगाल में?
बीजेपी का यह पुराना आदत है कि अपनी सोच को दूसरे पे थोप देना, चाहती है डिवाइसिव पॉलिसी, डिवाइसिव पॉलिटिक्स करना है, बीजेपी को डिवाइड एंड रूल करना है, बीजेपी को भारत को बांट देना है और अपनी सत्ता बनाए रखना है।
ममता बनर्जी कितनी फेमस है, ममता बनर्जी हिंदू मुसलमान में फर्क करती है, कराएंगे जनमत संग्रह? सरकार पे भरोसा नहीं, सरकार पे भरोसा नहीं, सुप्रीम कोर्ट पे भरोसा नहीं। अरे अपने पे तो भरोसा रखिए, देश की जनता पे तो भरोसा रखिए। कुछ भी बोलते हैं आप लोग, इलॉजिकल होने की एक हद होती है।
इसलिए वो कहती है कि भारत की जनता ये चाहती है। अगर भारत की ये जनता चाहती है तो आप जो है रेफरेंडम करवा लीजिए, पता चल जाएगा भारत की जनता ये बिल चाहती है कि नहीं चाहती है।
लॉजिकल बात करिए, आप प्रोफेसर आदमी है भैया। सुधांशु जनमत संग्रह कराइए यूएन ले जाकर।
अरे भैया, आप कहते हैं ना कि भारत की जनता ये चाहती है, तो भारत की जनता जो है, नहीं नहीं, आप सुन लीजिए, आप, मैं फिर से कह देता हूं, सुन लीजिए, समझ लीजिए।
ये नई नई डिमांड है, ममता बनर्जी की डिमांड है, मुख्यमंत्री पश्चिम बंगाल की डिमांड है ये। हुआ 1.5 मिनट हो गया, 1.5 मिनट हो गया, मेरे पास बाकी मेहमान भी है।
चैलेंज ये है कि आपका कहना है, अरे भैया आप तो बीच में कहते जा रहे हैं ना, आप तो बीच में कहते जा रहे हैं।
शोएब जमाई काफी देर से नहीं बोले, इंतजार करिए। सुधांशु त्रिवेदी
सवाल यह है कि भारत की जनता क्या चाहती है।
बोलूंगा, हो गया सर, प्लीज आपने अपनी बात को रखा।
भारत की जनता जो चाहती है वो भारत की जनता कह रही है सड़क में उतर करके।
Please sir, can we put audio on off?
आप कहते हैं कि नहीं भारत की जनता चाहती है CAA
Sudhanshu make your point please. 30 second Sudhanshu, stick to time limit.
भाई मुझे समझ में नहीं आता कि पढ़े लिखे आदमी होकर तौसीफ खान बोल क्या रहे हैं। अरे भारत की जनता जो चाहती है, चुनाव के समय पार्टियां अपना मैनिफेस्टो लेके आती हैं, घोषणा पत्र में एक एक चीज लिखती हैं कि हम इन मुद्दों के आधार पर आपका वोट चाह रहे हैं, और हमने लिखा था हम एनआरसी करेंगे, और जनता ने हमें 303 का बहुमत दिया। अब ममता बनर्जी जो कि अपनी लोकसभा में लड़ाई हार कर अब जो वारिस पठान कह रहे हैं, इसलिए वारिस पठान जो कह रहे हैं, अब वो फ्रस्ट्रेशन किसमें है?
रही है, इसलिए बीजेपी की सहयोगी प्रदर्शन कर रही है कि उन्हें नहीं चाहिए एनआरसी।
फ्रस्ट्रेशन ममता बनर्जी में दिख रहा है कि यूएन में लेके जाओ। यह फ्रस्ट्रेशन की इंतहा है जनाब, इंतहा है, बौखलाहट और खिसियाहट की हद है कि आप कह रहे हैं यूएन में लेके जाओ। अरे भैया, बांग्लादेश पाकिस्तान नहीं बोल रहा है, ये बोल रहे हैं। अरे शेख हसीना से ज्यादा तो आज कट्टरपंथियों के साथ ममता बनर्जी खड़ी हुई हैं, और उनको दिख गया कि लोकसभा चुनाव में उनका पत्ता साफ और विधानसभा में वो जा रहे हैं, इसलिए इस प्रकार की बात कह रहे हैं। और मैं एक और बात कहना चाहता हूं, जब एक तरफ हमारे पैनलिस्ट ये कह रहे हैं कि बवाल करने वाले एलिमेंट छात्रों के बीच में आ जा रहे हैं, तो हम कहना चाहेंगे भाई अगर ये सच है, अगर ये सच है तो आईएसआई के डिजाइन का
हुआ 40 सेकंड। शोएब जमाई, शोएब ठीक है, हुआ टाइम
भाई मुसलमानों ने बिल
कैरियर क्यों बनना चाह रहे हो
लिमिट को
को अगर नहीं
भाई?
फॉलो करिए सर, टाइम लिमिट को फॉलो करिए।
पढ़ा है तो आप ही समझा दीजिए
शोएब जमाई बोलिए।
जी। अभी बार बार सुधांशु त्रिवेदी जी कह रहे हैं, Amish Devgan बार बार सुधांशु त्रिवेदी कह रहे हैं कि मुसलमानों ने बिल को नहीं पढ़ा है क्योंकि वो जाहिल हैं। आप ही समझा दीजिए ना, पढ़े लिखे महानुभाव, ये बताइए sub section C clause number 2 point number 2 जो अबेटमेंट का जो क्लॉज है वो, हाँ तो वही तो मैं कह रहा हूं, यही तो प्रॉब्लम है, वही तो प्रॉब्लम है
अरे उसमें मुसलमान शब्द ही नहीं है, इसीलिए तो मैं कह रहा हूं ना, आप जैसे लोग जो बवाल कर रहे हैं, मुस्लिम वर्ड ही नहीं है उसमें कहीं।
Sudhanshu ji, allow him to make his point.
sir, वही तो प्रॉब्लम है, वही तो वो।
अच्छा आपने पढ़ा है, अच्छा आपने पढ़ा है, आपने पढ़ा है,
अरे हमने पढ़ा है, हमने पढ़ा है ना, हमने पढ़ा है सर।
कौन सा वाला पढ़ा है?
प्रोफेसर साहब मुझे ये बताइए कि
2015 वाला या आज वाला? कौन सा पढ़ा है बताइए ना। यही तो मैं कह रहा हूं, किसी ने नहीं पढ़ा, खामखाम भड़काए चले जा रहे हैं।
दो सुन लीजिए, आप जब आप सवाल सुनेंगे, एक राष्ट्रीय प्रवक्ता को शोभा नहीं देता ये, राष्ट्रीय
उसमें भारत के मुसलमानों का क्या संबंध है? सिर्फ पाकिस्तान के मुसलमानों की बात है, उसका भारत के मुसलमानों से क्या संबंध है? वो लाइन मुझे बता दीजिए जहां भारत के मुसलमानों का जिक्र हो।
प्रवक्ता को शोभा नहीं देता। मुझे ये बताइए, जिन हिंदुओं के नाम एनआरसी में नहीं आएंगे उनको ये बिल बचाएगा या नहीं बचाएगा? बताइए।
एनआरसी का हिंदू मुसलमान से कोई संबंध नहीं है, यह केवल पाकिस्तान और बांग्लादेश के लोगों से संबंध है।
जिन हिंदुओं के नाम, अच्छा तो फिर 13, भाई साहब ये मुझे बताइए,
सीएबी का, CAA का, एनआरसी का कोई संबंध नहीं है बाहर वालों से। आप मुझे बताइए ना, आप बांग्लादेशी पाकिस्तानी मुसलमानों के हक में खड़े हैं क्या?
तो 13 लाख जो हिंदू, 13 लाख हिंदू घुसपैठिए जो हैं, 13 लाख जो हिंदू घुसपैठिए हैं उनको बाहर करेंगे आप?
उनको नागरिकता नहीं मिलेगी, आपका उनसे क्या लेना देना है? मुझे जवाब दीजिए।
वारिस पठान को मैं लेके आना चाहता हूं।
मैं पूछ तो रहा हूं,
ठीक है शोएब जमाई, you made your
देखिए कौन
13 लाख जो हिंदू
point, it's been 2 minutes.
घुसपैठिया
घुसपैठिए उसको बाहर करेंगे
Shoaib Jamai, you
है और कौन
क्या?
made your point.
शरणार्थी है हमें अच्छी तरह पता है।
Sudhanshu Trivedi, hold on.
शर्म आनी चाहिए आपको कि अगर आप कहते हैं कि हिंदू घुसपैठिए है जो 23.5% है 3% हो गए, जिसके लिए पूरा यूनाइटेड नेशन, जिसकी अभी आपकी चिल्ला चिल्ला के कह रही ममता बनर्जी, वो यूएन ने क्या कहा है कि पाकिस्तान में मुसलमानों के साथ क्या होता है।
जवाब नहीं है आपके पास सुधांशु त्रिवेदी, आपके पास जवाब नहीं, आपके पास जवाब नहीं। हिंदू घुसपैठिया घुसपैठिया नहीं है और मुसलमान घुसपैठिया घुसपैठिया है। शर्म आनी चाहिए आप लोगों को।
और ये हम नहीं कह रहे हैं, तरुण
धर्म के बुनियाद पर जो है आप
Rehmani साहब, ठीक है,
गोगोई ने कहा 20
धर्म के बुनियाद पर
तस्लीम रहमानी,
अप्रैल 2012 को मनमोहन सिंह को लेटर लिख के कि
घुसपैठियों को बांटते हैं।
तौसीफ खान और तस्लीम रहमानी, तस्लीम रहमानी,
पाकिस्तान के हिंदू, बौद्ध, सिख, उनके साथ क्या हो रहा है, उनको नागरिकता देनी चाहिए। आप कांग्रेस सही है या आप सही, बताइए।
जवाब नहीं है आपके पास। मैंने जो
एक
जो कांग्रेस
सवाल किया उसका जवाब दीजिए
सेकंड एक सेकंड एक सेकंड,
ने कहा
आप, अगर आप
तस्लीम रहमानी,
वर्ड बाय वर्ड वो हम कह रहे हैं,
बहुत पढ़े लिखे हैं तो।
डॉक्टर मनमोहन सिंह, एक सेकंड,
जो मनमोहन सिंह ने कहा वर्ड
ये फर्जी डिग्री लेकर के
ऑडियो लाइन
बाय वर्ड हम कह रहे हैं।
सरकार चलाने वाले हमें समझा रहे हैं।
जी जी, Sudhanshu hold on, Sudhanshu hold on.
आज जिस अंदाज से देश की जनता
पाकिस्तान के हिंदू घुसपैठिए।
Tasleem Rehmani, doctor Manmohan Singh ने 2003 में क्यों बोला था कि प्रताड़ित हिंदू सिखों को नागरिकता मिलनी चाहिए?
बाहर निकली है, मैं सीधे कहना चाहता हूं, देश की जनता से पूछा जाए क्या इस सरकार में विश्वास है या नहीं है।
2003 में क्यों बोला था डॉक्टर मनमोहन सिंह ने सदन में, क्यों बोला था ये?
अरे डॉक्टर मनमोहन सिंह ने ये नहीं कहा था कि मुसलमानों के अलावा सबको मिलनी चाहिए।
और आज आप लोग अफवाह का बाजार क्यों गर्म कर रहे हैं?
आप अपना बाजार हिंदू मुसलमान की दुकान बंद कीजिए Amish Devgan. आज भारत खड़ा हुआ है और भारत के लोगों को ये प्लेबसाइट करना चाहिए कि आज की सरकार में उसे विश्वास है या नहीं है, आज की सरकार में विश्वास है या नहीं है, ये होना चाहिए जनमत संग्रह।
अरे ये मनमोहन सिंह ने खोली थी, अरे मनमोहन सिंह ने खोली थी तस्लीम रहमानी, ये दुकान मनमोहन सिंह ने खोली थी, ये दुकान मनमोहन सिंह ने खोली थी, ये दुकान प्रकाश करात ने खोली।
जी मनमोहन सिंह ने ये नहीं कहा था कि मुसलमानों के
ये दुकान मैं बताता हूं आपको तस्लीम
आप लीजिए
अलावा सबको नागरिकता दो।
रहमानी, आप तो लगातार झूठ बोल
अरे
अवस्थी जी को स्क्रीन पे लीजिए।
रहे हैं।
मनमोहन सिंह जी ने भी ये नहीं कहा था, ये नहीं कहा था मनमोहन सिंह ने कि मुसलमानों के अलावा सबको नागरिकता दो, ये नहीं
मैं Amish Devgan, मैं एक वक्तव्य पढ़ के सुना रहा हूं और मैं ये तस्लीम
अमीश जी, मैं इनको
कहा था।
रहमानी को कहता हूं कि ये
कुछ पढ़ के सुनाना चाहता हूं।
नहीं, मैंने पढ़
बताइए किस
अमीश
रखा है,
पार्टी के नेता का है।
जी, मैं इनको पढ़ के सुनाना चाहता हूं।
ज्यादा ज्ञान मत दीजिए, हमने पढ़ रखा है, बहुत ज्ञान देने की जरूरत
मैं एक वक्तव्य
सुधांशु एक
नहीं है।
पढ़कर सुना रहा हूं।
सेकंड,
आपका ज्ञान बहुत अधूरा है, आपका ज्ञान अधूरा है।
एक वक्तव्य लोकसभा में दिया गया 12 फरवरी 1964 को।
मनमोहन सिंह जी ने ये नहीं कहा था कि मुसलमान के अलावा सबको दे दो नागरिकता।
वो वक्तव्य सुन लीजिए और आप लोग बताइए, तमाम देश के दर्शक बताइए ये किस पार्टी के नेता का है। वो वक्तव्य है, things are going to be done against Hindus in Pakistan, Those who are coming and those who have come here before are called
जवाब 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 तस्लीम Rahmani.
अरे हिंदू मुस्लिम के अलावा कभी Bharat की बात करोगे?
refugees. They are not refugees. They
ठीक है,
अवजीरेश, कभी भारत की बात करोगे
have to have a home to be provided.
ठीक है सर, आपने बोला
This is a country which should be home for them.
या Hindu Hindu Hindu? अरे हिंदुओं ने नकार दिया,
सर, आपने बोल दिया जवाब।
नहीं नहीं, ये किसका है ये वक्तव्य?
हिंदुओं ने नकार दिया। ये हमेशा हिंदू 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 चिल्लाते हो।
ये वक्तव्य किसका है?
कभी भारत की बात करो, कभी भारत की बात करो, Bharat के वक्तव्य की बात करो, Bharat
ये वक्तव्य किसका है? ये वक्तव्य है Hiren Mukherjee, Communist Party of India के नेता, कम्युनिस्ट पार्टी के नेता हीरेन मुखर्जी लोकसभा में कह रहे हैं सिर्फ हिंदुओं पर हो रहा है अत्याचार।
के वक्तव्य की बात करो, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की बात करो, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की बात करो।
ये कम्युनिस्ट पार्टी के नेता का है।
अरे भाई, आप कभी भारत की बात भी कर सकते हैं।
और मैं एक बात और बता दूं तस्लीम रहमानी, आपकी सहयोगी पार्टी तौसीफ खान
भारत, आप जानते हैं भारतीयता किसे कहते
जी जी जी
को कि शारदा और नारदा पर भी जरा रेफरेंडम करा लें कि उसका पैसा किसने खाया है, जिसके पैसे मरे हैं जरा उनसे वोट ले लें कि उनका पैसा किसने खाया है,
हैं? अब जिनेश जी, आप जानते हैं भारतीयता क्या होती है? नहीं, वो तो कराए, बिल्कुल कराइए,
ठीक है।
उस पर भी।
अब मैं सीधा सुधांशु त्रिवेदी और शोएब जमाई पर आता हूं।
बिल्कुल कराइए। रेफरेंडम इस पे कराइए कि आपकी सरकार में विश्वास बचा या नहीं बचा।
एक सेकंड। जी जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया।
अरे आज जनता को आपके विश्वास सरकार में।
वक्त अब इतना ही है, मैं माफी चाहता हूं, लेकिन विश्लेषण का वक्त है, माफ करिए निष्कर्ष का वक्त है। और निष्कर्ष है, किस शांतिपूर्ण प्रदर्शन में पुलिस वालों को मारा जाता है, किस शांतिपूर्ण प्रदर्शन में मीडिया की गाड़ी तोड़ी जाती है, किस शांतिपूर्ण प्रदर्शन में पुलिस पर पत्थर बरसाए जाते हैं, और किस शांतिपूर्ण प्रदर्शन में इतने पत्थर जमा किए जाते हैं, पेट्रोल बम आते हैं। देश को सोचना होगा, देश को विचार करना होगा और झूठ और प्रोपेगेंडे से बाहर रहना होगा। शांति बनाए रखिए कृपया करके। नमस्कार। अगला शो।